हेलो श्रेंट आई निर्ण मौरे टोड़ वी आर गोइंग टो डिस्कॉस ऑल सेंट्र ऑफ ग्रैविटी ऑफ सॉल्ड वॉडियो में सॉलिड वॉडिक लिए सेंट्र ऑफ ग्रैविटी निकालेंगे कि इससे पहले जो वीडियो देखे थी यह परिश्म में पड़ाया था मने उस वीडियो में हमने क्या पड़ाया था सेंट्र ऑफ ग्रैविटी ओफ लैमिना मतलब किसी भी एक टूडी डाइग्राम जैसे हो गया त्रभूज हो गया आयताकार आकरती हो गई या फिर और जो 2 ऑगण के लिए को सいきज़ सकते हम्यों को ग्यात नहीं कर सकते इसलिए वह आकरती के निकालेंगे तो अभी तक हम जूटी लेमिनुंडरे T तो प्सक्राइख लिए लंत पर होता क्वक्यी निकालेंगे जो ट्रॉटी डाइग्राम में solid body के लिए हम center of gravity निकालेंगे लेक्चर में center of gravity of solid body solid body का मतलब होता है यह ऐसी body जिसका आयतन भी होगा और वो बस्तों कैसे होगे 3D होगे जैसे कौन, संकू, बेलन, गोला, अर्ध गोला तो संकू, बेलन, गोला और अर्ध गोला यह सब क्या है solid body, 3D बस्तों है, इन सब का हमें क्या निकालना है इन सब का हमें निकालना है center of gravity, ठीक है और यह कौन सी बस्तों है solid, तो इस topic को हम कहेंगे center of gravity of solid body, तो हमें पता है density sculpt क्यों होता है, mass period volume अगर हम mass की बात करें तो mass sculpt क्यों जाओ और row into v ठीक है, drum money sculpt क्यों होगा, घनत into, आयतन, अब हमें किसी बस्तों का क्या निकालना है, center of gravity, अब किसी ऐसी बस्तों का निकालना है, जो solid हो, तो उसका कुछ नो कुछ जब density हमारा cm होगा, तो क्या ज़कता है, इस constant, तो mass के आधर पे निकाल लो, जाए, आयतन के आधर पे निकाल लो, तो solid body के लिए हम center of gravity, mass के आधर पे निकाल लगते हैं, और आयतन के आधर पे निकाल लगते हैं, तो इस लेक्चर में हम, center of gravity ग्याद करेंगे, विलन के लि बेलन के हाँ पे एक solid body है, जैसे कि आप diagram में देख रहा है, यह क्या है एक बेलन है, इस बेलन की हमने radius ले लिए हार, और इसके height ले लिए हो, total जो उचाही है, इसकी h है, अब इससे हमने reference axis कर देंगे, तो reference axis के होगा, सबसे bottom है, इससे हमने mid से axis दोनोट कर दी, यह एक्स इस ड्रॉकर नहीं है, तो बाइक्स हम left side से करते हैं, लेकिन जितने भी हाँ पर numerical करेंगे, यहाँ पर हम बाइक्स को mid से denote करेंगे, mid से denote करने का मतलब क्या है, वो अताता हूं, क्योंकि यहाँ पर जो इतने भी आकरती होगी, जितने का भी हम numerical swap करेंगे, derivation swap करेंगे, वो स सम्मित होती है, तो बो जो सारी अकरती क्योंगी, सम्मित होती है, तो सम्मित का मतलब क्या है, हम symmetric axis से SHAirect में निकाल लेंगे, तो यहाँ पर हम क्या कर एंगे,抓 Miami से काड़ देंगे, तो to left और right का क्याय रहता है, आपका, बराबर होता है portion, अगर mid से काड़ दो यसे काटने पर लेफ्ट का और राइट का दोनों तरफ पॉrson की वोगा बराबर होगा जब दोनों स्थी तुर नोगे। होगा तो उन्हाइक परता है तो X बार कितना होता है टोटल X का आधा मतला एक रोगा आपको बाई वार निकाला है तो या तो आपको डाइब आपको कैसे तो आधा को डूलोट करेंगे एक टिक है आप यहाँ पर हम बात करें तो जब बाई एक शपरता से मेट्रिक है तो इसी लाइन में कहीं नहीं पर X बार काम कर रहेगा बुत हम पता ही है तो X बार का मान तो निकाल लोगे आप easily क्यों का टोटल X की भुजा का था लेकिन बाई बार का ऐसे निकालोगे उसकी हमने मुटाई माल ली D-Y ठीक है और आक्थे कितने दूरी पर मान रिंहे हमने ऐक्थे किस सक्षे उपर इतरफ लाइ दूरी चलने पर डी-वाई मुटाई एक this cut कर ली हमने और जिसके radius ओगे वो इसके बराistically होगी बराबर यह radius ठीक है क्योंकि एवी विलना काराकथि है दिग तो ये भी आ रोगया तो यहां पर हम बात करें इसकी है के यह टिक्या है अगर यहां पर हम 1 अ lm US का अधन भथ आपको पूरे वेलन का अधन रच होता है आत लागत गर हम करके पूरे वेलन खांघ होगा अगर लगण साथ को चोटी सेजय डीफ्क के दिस के बात करें इस वालिए डिस्क का क्या निकाय निकाले उस्पीला आई समय यहां ९हां पर हो गें है डी आइ नहीं है तो इसके लिए डिस्क का आयतन की होगा डिस्क का आयतन की होगा डिवी तो जो डिस्क का आयतन होगा वो क्यों हो जागा डिवी हो जागा डिवी डिवी क्योंकि छोटी से स्मॉल डिस्क का आयतन कितना होगा पार उसकार इंटू एज के स्थान की होगा डिवाई इस तो आप यह समझे जितने भी आपके न्युमेरिकल से सॉलिड वाडी के पहां पर हम जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालेंगे गुरुत के इस्तिति निकालेंगे वो निकालेंगे उसके आधार पर मतलब हाँ छेट फल था यहां आधार हो यहां बस और कोई डिफरेंस नहीं अगर पस तू एड़ हो रही तो प्लस मैनस और तो मतल सब्टक्ट और तो मैनस आएगा उसमें कोई फरक नहीं है कर दिए सबसे वहले हमने मान एक डिस्क जो डिस्क है उसके तरज़े कितनी आ रहे है इसके तरज़े आ रहे है मोटा कितनी डिवाई ठीक है तो इस कंडिश लेकिन इसके साथ इसके निकालेंगे पूरी के लिए तो जैसे अगर मान लो छोटी छोटी डिस्क जोगे सभी को हमने पूरी बेलन को छोटी चोटी डिस्क में डिवाइड करने अगर और सभी छोटी छोटी डिस्क का मान जब एड़ करेंगे तो क्या जाओ पूरी बेलन क uptu7 मतलob इसी त्रह से हमने कई तॉड़े में तोड़ दिया है छोट छोट डिष्क में तोड़ दिया एगर हमें वाइबार नि कलना ना है तो वाइबार जैसे उस फॉर्मलिया था जितने डिस्क और नीं यह जितने section होता है उन्हें सब लेकिन यहां पर क्या देखो यह क्या जो छोटी-छोटी-छोटी इस्ट्रिप का आयतन और उस प्राप्त हो जागा इस पूरे बेलना का रख्रतिक लिए हमें गुरुत के इंदर ग्यात हो जागा इसे तरह से अपॉन में क्या प्लस भी थे चोटी-चोटी-चोटी-पीस होंगे कह सकते हैं वाइटन ने अगक मारे इसे सब कर दो करते हैं अगर हम सभी डिवी और आड़ ते जाएं तो हम लिसकते हैं समीशन summation को मतलब क्यों होता है एक तरह से addition तो summation of किसका dv into by का dv into by हो जागा summation इस तरह से ले सकते है डv का मतलब क्या हुआ जो एक strip पर उसका आयतन dv y क्योंगे यहां से यहां तक की दोरी एक सक्छी सापनी दूरी बाई अब जम संपूर्ण का निकालेंगे सारी छोटी-घुटी श्टिक का निकालेंगे एड करने के बाद तो स्मिशन ओफ डि इनटु बाई समिशन अफ्टु बाई स्मीशन मतलता चा सारी स्ट्रिप का एडिशन है इससी तरह से भीन प्लस पहले से पता हमें यहां पर जो हमारा डीवी का माना प्रोगा पाई आरुशकर इंटू डीवाई होगा तो यहां पर वैली पूट कर देते हैं समिश्टन के स्थान पर हम इंटिगेशन भी लिए सकते हैं और भाई के आजागा अपन में प्रोगा समिश्टोशन डीवी किया है टोटल आयतन अब तो टोटल आयतन को लिसकते हो लिए सकते हो पाई आर उसका रिच आजागा यह ठीक है और इंटिगेशिन कि हो इसका देगो अगर हम बात करें हमने जो स्ट्रीप लेंगी कितनी होगी capital H यहां से यहां तक की दूरी कितनी होगी H तो limit होगी हमारी यहां पर B L N के लिए बुकिए होगी 0 to H होगी समझ रहा है क्योंकि जो हम यहां पर मान निकालना है पाई आर उसका डिवा इंटू बाई यहां पर क्या करेंगे बाई की साथ इंटिकेशन करेंगे बाई की साथ इंटिकेशन को मतलब क्यों होगा बाई हमारा यहां से यहां तक है कब है जब डिस्क हमारी यहां पर है इससे तरह से कई साथ डिस्क होगी एक सबसे नीचे होगी जो डिस्क उसके दूरी कितनी होगी, 0, इस तरह से उपर आएगी, फिर उपर, फोर उपर, इस तरह सबसे उपर जो डिस्क होगी वह यहाँ पर, तो limit क्योंगी, 0 to h, तो limit 0 to h, पुट कर दी, अब इसका integration कर दो उपर, तो pi r square constant है भाहर आ गया, बचा क्या, by into dy बचा, integration करना है, 0 to h, upon pi r square h, यहाँ पर आप दीख रहे है, pi r square यहाँ constant है, बहर निकाल लिए, आपने pi का integration, वो by का integration कर दोगो, by का integration क्योंगी होता है, by square upon 2, और limit 0 to h, upon pi r square h, pi r square क्योंगी, cancel out हो जागा, यहाँ पर आप limit put कर दोगी, तो limit put करने के बात क्योंगा, limit put कर दोगो, तो h square upon 2 minus 0, 0 हो अपन में क्यों हो जागा, h, जब इसे solve कर रहो हो जागा, h square upon 2, into h, h, h cancel out हो जागा, क्या बचेगा, यहाँ बचेगा, h by 2, तो आप कह सकते है, किसी भी, बेलन के लिए, जो बाइवार का मान होता है, h by 2 होता है, ठीक है, बेलन के लिए, बाइवार का मान होगा, h by 2, बेलन के लिए, क्योंकि यह देखो, x सक्ष में काटोगे, तो यह सम्मित होगा, तब भी, h by 2 होगा, लेकिन आपसे यह derivation पूछ लिए आता है, derivation अगर पूछेगा, तो आप निकाल सकते है, ठीक है, नहीं तो आप साब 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 लिए सकते है, h by 2, अगर आप से derivation पूछे आगा, तो derivation भी आप निकाल सकते है, h by 2 कैसे आता है, ठीक है?